Hello friends this is Monica आज हम करेंगे क्लास सेवन्थ का मॉड्यूल फोर का चैप्टर थ्री जिसका नाम है Wohin fährst du in Urlaub Wohin fährst du in Urlaub इस चैप्टर का बेसिकली मतलब है कि आप वेकेशन में कहाँ जा रहे हैं। वोहीन का मतलब होता है वेयर टू एंड फारन का मतलब होता है टू गो दू का मतलब तुम और उर्लाउ मतलब वेकेशन आप छुट्टियों में कहाँ जा रहे हो? तो आप हम कहाँ कहाँ जाते हैं? बिल्कुल मैं शॉर्टकट बताती हूँ, मैं बहुत लंबा नहीं बताऊँगी कि क्या क्या प्रपोजिशन लगती है। बेसिकली इस चैप्टर में प्रपोजिशंस हैं। तो अब जैसे हम जाते हैं तो सबसे हम चार कैटेगरी में मैं आपको डिवाइड कर देती हूँ चीज़ों को, तो आपके लिए ईजी हो जाएगा। तो हम कहाँ जाते हैं, तो आपके चैप्टर का नाम है वोहीन वोहीन फेयर्स du in Urlaub। अच्छा, सबसे पहले मैं आपको फारन की कॉन्जुगेशन भी बताऊंगी। फारन का मतलब होता है टू गो, तो सबसे पहले इसके अंदर है फारन की कॉन्जुगेशन। तो फारन का मतलब होता है टू गो, तो कॉन्जुगेशन क्या है पहले मैं वो बता देती हूँ। इश फार, बिल्कुल रेगुलर की तरह कर दो जैसे हम करेंगे, ऐसे ही होगा, एस टी लग जाएगा, एयर जी एस में टी लगेगा, रूट उठाओ टी लगाओ, वी आर जी जी में फारन एंड ईयर में फार्ट। बस दो और एयर जी एस में क्या होगा, एक्स्ट्रा उमलाउट आ जाएगा, राइट। Ich fahre, du fährst, er sie es fährt, wir sie sie fahren, ihr fahrt। Fahren का मतलब होता है to go, right. Ich fahre, du fährst, er sie es fährt, wir sie sie fahren, ihr fahrt। ये फारन हो गया। अब मैंने अब क्वेश्चन पूछा जा रहा है वोहिन फेयर्स du in Urlaub। अब हम छुट्टियों में कहाँ कहाँ जाते हैं, तो क्या क्या प्रेपोजिशन यूज होती है मैं वो बताने जा रही हूँ। नंबर वन, अगर आप किसी बिग सिटीज में जा रहे हो, फॉर बिग सिटीज या कंट्रीज, तो आपकी प्रेपोजिशन यूज होगी ना। क्या यूज होगी? नाक। नाक का मतलब होता है टू। तो अगर मुझे सेंटेंस बोलना है मैं क्या बोलूंगी सीधा, इश फार नाक जापान या नाक शिमला, नाक मुंबई, नाक डॉयचलैंड। तो for big cities and countries आपकी क्या प्रपोजिशन आएगी, नाक। अच्छा, इसमें एक्सेप्शन है, एक्सेप्शन मैं यहाँ लिख देती हूँ। अगर आप स्विट्जरलैंड जा रहे हैं तो आप बोलेंगे इन दी स्वाइस, यूएसए जा रहे हैं तो भी इन दी लगाएँगे, इन इन दी यूएसए, और तुर्काई जा रहे हैं तब भी आप बोलेंगे इन दी तुर्काई। बस ये अभी आपको ध्यान देना है, कैसे बनाएँ, क्या हो रहा है ये भूल जाओ। For big cities and countries किसी की भी बात करें, Germany, पेरिस, कहीं भी आप जा रहे हो, आप नाख यूज करोगे। नाख का मतलब हो गया टू, तो इश फारा नाख आई गो टू जापान। अगर लेकिन स्विट्जरलैंड जा रहे हो तो आप स्वाइस बोलो, स्वाइस के लिए इन दी स्वाइस, इन दी यूएसए, इन दी तुर्काई। वो क्यों होता है? जैसे हम यूएसए इंग्लिश में भी हम क्या बोलते हैं, the United States of America, article आता है ना, तो यहाँ पर भी आर्टिकल आता है स्विट्जरलैंड के साथ, यूएसए के साथ, टर्की के साथ, तो इन दी यूएसए, इन दी स्वाइस, इन दी तुर्काई। तो ये एक्सेप्शन भी पूछे जाते हैं। रूल नंबर वन समझ में आ गया। नाउ प्रेपोजिशन का रूल नंबर टू, टू में क्या होगा? For water bodies, water bodies, for water bodies, water bodies क्या हो गया? अगर मैं रिवर की बात कर रही हूँ, like der Fluss, der Strand, der See, das Meer. Fluss का मतलब होता है रिवर, स्ट्रांड मतलब बीच, ये जी सारे वाटर बॉडी है ना। जे मतलब लेक, एक दी जे भी होता है उसका मतलब समुद्र होता है, दी जे भी होता है, दी जे का मतलब समुंदर, ओशियन और सी बोल सकते हो, मेयर का मतलब सी, ठीक है, या आप ये उल्टा भी होता है वाइस वर्सा। तो लाइक हाँ, तो फ्लूस हो गया, स्ट्रांड, जे, जितने भी वाटर बॉडीज हैं। अब देखो मान लो आप पानी पे जा रहे हो, ये पानी है, यहाँ पर रिवर है, कुछ है, तो आप पानी के अंदर नहीं जाते हो ना, पानी के ऊपर भी नहीं जाते हो, यहाँ पर रहते हो या बीच में भी आप यहाँ रहोगे, इस पोजीशन को हम अन बोलते हैं। तो क्या प्रेपोजिशन आएगी? अन। यहाँ ना खाएगी, यहाँ अन। वाटर बॉडीज के लिए जो प्रेपोजिशन आती है वो अन आती है। तो अगर आपको बोलना है कि मैं रिवर पर जा रही हूँ तो आप बोलोगे इश फार अन देन फ्लूस। अब आप क्वेश्चन पूछोगे कि अन देन क्यों आया, अभी तो हमने देयर फ्लूस सीखा है, तो देयर जो है वो देन में कन्वर्ट हो जाता है आकुजाटिव में, क्योंकि आगे जो भी प्रपोजिशन के आगे लगेगा वो सब आकुजाटिव लगेगा, यानी कि सेंटेंस स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से होगा। तो यहाँ पर अन अगर आ गया तो ये जो है ये मतलब यहाँ आकुजाटिव, ये सारा आकुजाटिव लगेगा। अभी प्रपोजिशन फॉरेन के केस में, अभी आप ये समझ लो, राइट। तो अगर आप ओशियन पे जा रहे हो तो आप बोलोगे इश फार अन दास मेयर।
Right ich fahre an das Meer. Ich fahre an den See अगर आप लेक पे जा रहे हो और अगर आप समुंदर पे जा रहे हो ich fahre an die See. अब आपका क्वेश्चन होगा कि हमें कैसे पता चलेगा हम कौन से जे की बात कर रहे हैं। देखो, अगर मान लो आपको फिल इन द ब्लैंक्स आता है और आपको लिखा हुआ है, आपको यहाँ ich fahre dash Bodensee, आपको इसमें प्रपोजिशन लगानी है, और एक आता है ich fahre dash Ostsee, तो आपको कैसे पता चलेगा किसमें कौन से, हम कौन से वाले में किसकी बात कर रहे हैं। देखो, अगर डायरेक्शन से रिलेटेड आता है, जैसे ये नॉर्ड हो गया, ये ज्यूड हो गया, ये ओस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया, और अगर डायरेक्शन के बाद जे लिखा हुआ है तो that means we are talking about sea, right. तो हम बोलेंगे अन दी। देखो वाटर बॉडी है, इससे तो ये पता चल गया अन आएगा, लेकिन ये आएगा अन दी। अब ये बॉर्डन से कुछ अजीब सा नाम दिया होगा जे से पहले, that means we are talking about lake, तो हम बोलेंगे अन देन, क्योंकि देयर वाला देयर जे होता है वो देन में कन्वर्ट हो गया, राइट। Ich fahre an den Bodensee, right. Direction वाला हुआ तो समुद्र की बात हो रही है, अदरवाइज वो बात हो रही है। तो समझ में आया? Rule number one for countries and cities क्या यूज करेंगे? नाक। और फॉर वाटर बॉडीज क्या यूज करेंगे? अन प्लस आकुजाटिव, जो भी आगे लगेगा। इनके साथ नहीं लगता, नाक के साथ। आपका क्वेश्चन हो सकता है भाई नाक के बाद भी क्यों नहीं लगाया, क्योंकि हमारा जर्मनी जो कंट्रीज होते हैं उनके आगे आर्टिकल नहीं लगता है, सीधा बोलते हैं हम। जिनके साथ लगता है हम हिंदी यूएसए हिंदी स्वाइज लगा चुके हैं, राइट। अब हम बात करते हैं फॉर आइलैंड्स। अगर हम आइलैंड पे जा रहे हैं तो आइलैंड जैसे ये है, आइलैंड के हम हमेशा ऊपर जाते हैं तो प्रपोजिशन आउफ लगेगा, आउफ प्लस आकुजाटिव। तो अगर क्या सेंटेंस बनेगा? Ich fahre auf die Insel, right. Insel होता है हमारा आइलैंड, तो आउफ दी इंजल आएगा क्योंकि ऊपर जाते हैं, ऊपर वाली पोजीशन को हम आउफ बोलते हैं। और अब जितनी जगह बची, लाइक पहाड़, कैंपिंग के लिए जा रहे हो आप, या जंगल में जा रहे हो, कहीं भी जा रहे हो, इन सब के साथ जो प्रपोजिशन आएगी वो इन आएगी, right, for rest of the places. तो आप क्या बोलोगे? Ich fahre, अब मैं सीधा लगा रही हूँ, इन दी बैर्ग। बैर्ग होता है पहाड़, In die Berge, in das Jugendcamp या इन das Gebirge। Gebirge का मतलब होता है हिल्स, इन das Jugendcamp सबके साथ इन लगेगी, लेकिन आर्टिकल याद होना ज़रूरी है। यूगेंस कैंप या इन दी स्टार्ट, सिटी में जा रहे हो तो भी। अब यहाँ पर सिटी बोला है, मैंने कोई नाम नहीं लिया सिटी का, मुंबई नहीं बोला, मैंने सीधा बोला मैं सिटी जा रही हूँ, शहर जा रही हूँ, तो इन दी स्टार्ट। या जंगल जा रहे हैं तो इन देन वाल्ड, राइट। Ich fahre in die Berge, in das Gebirge, in das Jugendcamp। Berge होता है आपका पहाड़, माउंटेन, Gebirge होता है आपका हिल्स, राइट। यूगेंस कैंप मतलब कैंप, स्टार्ट मतलब सिटी, वाल्ड मतलब फॉरेस्ट। ये आपका अगर आप जा रहे हो तो इनके साथ इन देन ये लगेगा। तो आप सारी प्रेपोजिशन याद कर लेना किसके साथ क्या लगेगा, एग्जाम में ये आ सकता है, राइट। तो ये मैंने आपको ऑलरेडी प्रेपोजिशन बता दी। तीसरी मैं अब एक आपको ये बता रही हूँ, यानी कि मैंने चार प्रेपोजिशन आपको बताई, एक नाक, एक आपको इन बताई है, एक आपको आउट बताई है और एक आपको अन बताई है। तो नाक का लगती है बिग सिटीज एंड कंट्रीज के साथ, इनका लगता है पहाड़ों के साथ, माउंटेन्स, आपका कैंप, जंगल, इनके साथ, और नाक big cities and countries. Exception कौन से हैं? स्विट्ज़रलैंड एंड यूएसए वगैरह। आउफ लगता है आइलैंड के साथ एंड अन लगता है रिवर के साथ, बीच के साथ, बट जर्मन में पता होना चाहिए किसको क्या बोलते हैं, सी के साथ, ओशन के साथ, इन सब के साथ ये लगेगा, राइट। अगर मैं मीनिंग बताऊं तो इसका मीनिंग टू है, इसका मतलब ऑन है, इसका मतलब एट समझ लो अभी, और इनका मतलब इन होता है। अब ये मत समझना इंग्लिश में माउंटेन में हम अंदर थोड़ी जाते हैं, ऑन जाते हैं, नहीं, यहाँ इन आता है, राइट। तो ये आपकी प्रेपोजिशन हो गई। तो अब आप अपने अकॉर्डिंग लगा सकते हो। अब बात करते हैं, हाँ, तो अब बात करते हैं अगर हमारी प्रेपोजिशन उम है, इम है या अम है तो किसके आगे क्या लगेगा। उम लगता है टाइम से पहले, इम लगता है मंथ्स एंड सीजन से पहले, और अम लगता है डे एंड डेट से पहले, राइट। तो जैसे उम फ्यून फोर, ये टाइम है, ठीक है, इम अक्टूबर मंथ है या विंटर है, और am मंथ am लगेगा डेट से पहले या डे से पहले लाइक Montag या मैंने कोई डेट बोली जैसे फिफ्टींथ अक्टूबर तो am लगेगा राइट ये प्रेपोजिशन हो गई आपकी। तो इसको अलग ध्यान रखना um am im ये भी आने को फिल करने को आ सकता है। वो तो ऊपर मैंने अलग बताई है, जाने के लिए प्लेसेस के लिए टाइम के लिए हो गई राइट ये आपकी प्रपोजिशन हो गई। इस चैप्टर के अंदर फिर आता है कि आपका वेदर कैसा है। तो आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है Wie ist das Wetter heute कि आज वेदर कैसा है। Wie का मतलब होता है how how is the weather today how is the weather today तो आप बोल सकते हो das Wetter ist schön heute das Wetter ist schön heute आप ब्यूटीफुल है, या अगर आप बोलना चाहते हो ठंडा है, गर्म है, कैसा बोलना चाहते हो तो आप बोल सकते हो es ist kalt es ist warm warm मतलब वार्म है es ist neblig neblig मतलब फॉगी है windig मतलब हवादार है heiß मतलब गर्म है, आप कुछ भी बोल सकते हो राइट अच्छा बारिश आ रही है तो हम बोलेंगे es regnet स्नो हो रहा है तो हम बोलेंगे es schneit अब आप पूछेंगे, भाई यहाँ ist क्यों नहीं आया? यहाँ सब क्यों आ रहा है? क्योंकि ये सारे एडजेक्टिव हैं और ये वर्ब है सीधा। तो हम सीधा कॉन्जुगेट कर रहे हैं es regnet es schneit हम इंग्लिश में भी तो बोलते हैं इट इज़ रेनिंग या इट रेन्स तो es regnet es schneit schneit का मतलब होता है स्नो रेन kalt मतलब कोल्ड ये एडजेक्टिव है। वार्म मतलब वार्म neblig मतलब फॉगी windig मतलब विंडी heiß मतलब हॉट राइट आप कुछ भी बोल सकते हो, जैसे मैंने पूछा Wie ist das Wetter in Delhi तो आप बोल सकते हो es ist kalt in Delhi right एक क्वेश्चन आता है आपका Wann hast du Geburtstag आपका बर्थडे कब है? Wann hast du Geburtstag अब wann से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है, यानी कि आपको टाइम बताना है तो आप बोल सकते हो ich habe Geburtstag बर्थडे कब है? Geburtstag am Montag मंडे को है, या तो आप सीधा मंथ बोल सकते हो im Juli ये जुलाई में है। Im Juli अब वो मंथ के नाम आपको याद करने होंगे, वो ऑलरेडी बुक में है, वो आप लोग कर लोगे राइट im Juli तो im Juli मतलब हो गया जनवरी, जुलाई में है राइट अब इसके अंदर जैसे कुछ क्वेश्चंस और आते हैं, आप ही के चैप्टर के अंदर है। एक आता है वान बिगेंट, देखो सी आपको मान लो क्वेश्चन आपको समझ नहीं आ रहा, कोई फर्क नहीं पड़ता। वान बिगेंट दी शूल वीडर, जैसे फॉर एग्जाम्पल ये है कि स्कूल कब स्टार्ट होगा, तो वान तो आपको पता है ना, वान का मतलब होता है कब, सीधा मंथ लिख दो, इम, अब मंथ से पहले इम आता है, इम दिसंबर फॉर एग्जाम्पल जो है दिसंबर में स्टार्ट होंगे, दिसंबर, राइट। Wann beginnt die Schule wieder? Im Dezember. Wann का आंसर आप बस ये लिख दो, मंथ लिख दो वहां पर इम लगा के, आगे भले ही आपको सेंटेंस समझ में आ रहा है नहीं आ रहा, अगर पूरा लिखना है तो im Dezember beginnt die Schule wieder, आप आंसर ऐसे लिख सकते हो, राइट। अभी मैं शॉर्टकट बता रही हूँ एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। वान का मतलब होता है when and you are saying कि आप मंथ बता रहे हो सीधा, तो इम दिसंबर। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि अगर मैच द फॉलोइंग आता है वारूम, वारूम जैसे वारूम फेयर्स दू, वारूम फेयर्स दू अंस मियर, भाई आप क्यों जा रहे हो। वारूम का मतलब होता है why, why are you going to, अब ये अंस मियर हो गया, ओशन पे क्यों जा रहे हो, अब हम क्यों जाते हैं भाई, नहाने जाते हैं, घूमने जाते हैं, क्या करने जाते हैं। इश will बार्डन, फॉर एग्जाम्पल मैं नहाने जा रही हूँ, तो ich will I want to, इस तरह से आंसर आएगा। आई वॉन्ट टू, अब यहाँ वर्ब लगा तो बार्डन, वांडन, जो भी आप बोलना चाहते हो, जुर्फन, जो भी आप करने जाना चाहते हो। जैसे मैं पूछूँ आप जर्मनी क्यों जाना चाहते हो, वारूम फेयर्स दू, क्यों जा रहे हो, वारूम फेयर्स दू नाक डॉइचलैंड, क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाता है, तो आप सीधा बोलेंगे ich will Deutsch lernen, I want to. Ich will ये फ्यूचर वाला नहीं है, ये इंग्लिश वाला नहीं है विल, इसका मतलब है I want to, ich will Deutsch lernen, मैं जर्मन सीखना चाहता हूँ, राइट। सीधा आप ये बोल सकते हो। आपसे पूछा जाता है क्वेश्चन, मान लो ये आता है वास विल्स दू, वास विल्स दू इम जोमर माखन, आप समर्स में क्या करना चाहते हो। वास हो गया what, this was means what, willst du मतलब क्या करना चाहते हो, इम जोमर मतलब समर में, और माखन हो गया टू डू। तो आप सीधा बोल सकते हो इश विल वांडन, मैं घूमना चाहता हूँ। इश विल वांडन, वांडन मतलब होता है to wander, right. Simple simple मैं डायरेक्ट आंसर आपको बता रही हूँ, राइट। अब आपका एग्जाम में क्या आता है मैं वो बताती हूँ, बहुत ईजी है। ईमेल के फॉर्म में भी आ सकता है, पैराग्राफ राइटिंग के फॉर्म में भी आ सकता है, किसी भी फॉर्म में आएगा। आपको सीधा कैसे आंसर करना है मैं वो आपको बता देती हूँ। तो आपके बुक में भी है, फॉर एग्जाम्पल आपको एक पैराग्राफ दिया गया है, उसमें कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई है, लाइक एक ये पैराग्राफ है, मैं ये बना भी देती हूँ। तो आपके कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, फॉर एग्जाम्पल वो ही Wohin मतलब कहाँ जा रहे हो? Wann कब जा रहे हो? Wie lange कितने दिनों के लिए जा रहे हो? Mit wem किसके साथ जा रहे हो? वो कहाँ जा रहे हो? और was क्या करोगे? ये सारे क्वेश्चन है। क्वेश्चन दोबारा, wohin मतलब कहाँ को जा रहे हो? वहाँ, wann मतलब कब जा रहे हो? Wie lange मतलब हाउ लॉन्ग कितने दिन के लिए जा रहे हो? Mit wem मतलब किसके साथ जा रहे हो? वो मतलब कहाँ रहोगे? फॉर एग्जाम्पल अगर मैं Germany जा रही हूँ, कहाँ रहूँगी? Was क्या करोगे? तो क्या क्या होगा? जैसे वो ही मैं डॉइचलैंड जा रही हूँ, वहाँ पर आपको दो जगह दी होंगी, अगर पैराग्राफ लिखने आता है तो। लिखा हुआ है म्यूनशन, ठीक है, लिखा हुआ है जैसे आप यूली में जा रहे हो। Wie lange जैसे आप तीन हफ्तों के लिए जा रहे हो। Mit wem लिखा हुआ है लूकास के साथ जा रहे हो आप। कहाँ रहोगे? Bei Freunden मतलब फ्रेंड्स के यहाँ। और was क्या करोगे? डॉइचलैंड। मतलब ये इन्फॉर्मेशन अगर ऑलरेडी दी हुई है, नहीं तो आप खुद भी लिख सकते हो। तो क्वेश्चन के मतलब पता होना चाहिए आप खुद। अब इसको आपको पैराग्राफ बनाना है तो बहुत आसान है, कुछ नहीं करना। सबसे पहले आपको लिखना है im Dezember और im Juli, जो टाइम है वो मेंशन कर दो। Im Juli क्योंकि मंथ है, im Juli fahre ich nach, पहले छोटी प्लेस मेंशन करनी है, म्यूनशन, म्यूनशन अंदर है ना Germany के, तो im Juli fahre ich nach München, right. आपने पहले इसमें टाइम और जगह दोनों मेंशन कर दी कि मैं जुलाई में म्यूनशन जा रही हूँ, im Juli fahre ich nach München। अब म्यूनशन कहाँ पर है? Germany में। तो das liegt in, liegt होता है सिचुएटेड, liegt in Deutschland, ये Germany में है, इसको रट लेना। अब आप कितने हफ्तों के लिए जा रहे हो? तीन हफ्तों के लिए। तो ich, आप बोल सकते हो ich bleibe, bleibe का मतलब होता है टू स्टे, drei Wochen da, मैं वहाँ तीन हफ्ते रहूंगी। Da मतलब वहां पर, bleibe मतलब टू स्टे। किसके साथ जा रहे हो? Ich fahre mit Lukas, या जो भी होंगे उसमें कुछ भी मेंशन होगा, फ्रेंड्स के साथ जा रहे हो, पेरेंट्स के साथ जा रहे हो, तो वो लिखोगे ich fahre mit Lukas। कहाँ रहोगे? Ich bleibe bei, bleibe मतलब स्टे करोगे, bei Freunden।
जो इन्फॉर्मेशन दी हुई है वो लिख दी। अगर im Hotel लिखा होता तो im Hotel आता। क्या करोगे? जर्मन सीखोगे तो ich will Deutsch lernen। जो आपकी इंफॉर्मेशन है बिल्कुल वही किया है। तो आपने क्या क्या कॉमन रहेगा? देखो यहाँ तो वो आ गया, ये fahre ich, यहाँ पर तो टाइम आ गया, जो टाइम आप लगाओगे, राइट। अब यहाँ पर दिसंबर होता तो आप दिसंबर सब्सटीट्यूट कर देते हो, इन दिसंबर fahre ich nach, फिर वो जगह का नाम हो गया। अब यहाँ पर कोई सी लिखा होता तो फिर हम an लगाते प्रपोजिशन। फिर das liegt in, ये सेम इंफॉर्मेशन है, फिर बड़ी जगह आ जाएगी। Ich bleibe da, ये ये सब्सटीट्यूट कर दिया अभी जो इंफॉर्मेशन है। Ich fahre mit Lukas, मैं लुकास के साथ जाऊंगी। Ich bleibe, ये सेम है। Ich will, मतलब ये जो मैंने बाकी सब छोड़ा है ये सब्सटीट्यूट होगा। लाइक like, ये आपकी अगर नया पैराग्राफ आता है तो ये इंफॉर्मेशन सब्सटीट्यूट होगी, बाकी येलो वाली सेम रहेगी, राइट। Ich im Juli fahre ich nach München, das liegt in Deutschland. Ich bleibe drei Wochen da. Ich fahre mit Lukas. Ich bleibe bei Freunden. Ich will Deutsch lernen. अगर आपके एग्जाम में आता है तो आपको ये इस तरह से करना है, राइट। तो अगर आपके ईमेल के फॉर्म में आता है तब भी आप ईमेल भी इसी तरह का आएगा कि आप कहाँ छुट्टियों में जा रहे हो, तो आप सीधा बता रहे हो कि मैं वहाँ Germany जा रही हूँ, जुलाई में जा रही हूँ, किसके साथ जा रहे हो, पेरेंट्स के साथ जा रही हूँ, कहाँ रहोगे, होटल में रहोगे, और क्या करोगे, जर्मन सीखोगे, घूमोगे। आप और भी पॉइंट्स डाल सकते हो। Ich will Deutsch lernen, अगर आप घूमोगे तो आप क्या बोलोगे, ich will wandern, मैं वहाँ घूमूंगी, ich will wandern, Deutsch lernen und so weiter. कुछ भी यूज़ कर सकते हो। Wandern का मतलब होता है टू वॉन्डर, राइट। तो इस चैप्टर के अंदर बेसिकली यही है, प्रपोजिशंस ही हैं। सबसे सबसे पहले प्रपोजिशंस आप देखोगे, किसके साथ क्या प्रपोजिशन लगती है। फिर अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं अगर वेदर से रिलेटेड, तो वेदर आप कैसे बताओगे। उम, इम, अम, ये आपको पता होना चाहिए, एग्जाम में ये आता है और प्रपोजिशन फिल करने आता है। Nach आता है बिग सिटीज़ और कंट्रीज़ के साथ, इन आता है माउंटेन कैंप और जंगल के साथ, जितनी भी जगहें बची। An आता है वाटर बॉडीज़ के साथ, आइलैंड के साथ, auf आता है। उम आता है टाइम के साथ, इम आता है मंथ और सीजन के साथ, डे अम आता है डे एंड डेट से पहले। क्वेश्चन आता है wie ist das Wetter heute, how is the weather today, आप सीधा आंसर दे सकते हो es ist neblig और वाइस वर्सा। अगर आपका stellen Sie Fragen आता है तो आप wie ist das Wetter use करेंगे। ये क्वेश्चन आता है। What is the weather नहीं होता, how is the weather होता है। Wann hast du Geburtstag, ich habe Geburtstag im Juli, मतलब wann से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आए सीधा मंथ डाल दो और im लगा दो उसमें, अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा तो। Warum fährst du ans Meer, सीधा अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा कि क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, आपसे रीजन पूछा जा रहा है, warum क्यों जा रहे हो, आप सीधा बोल दो ich will wandern, मैं घूमने जाना चाहती हूँ। मतलब आपको अगर कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या डालूँ, आप सीधा डाल दो ich will wandern। <coughs> मैं घूमने जाना चाहती हूँ। Ich will wandern. Germany क्यों जा रहे हो? घूमने जाना चाहती हूँ। Ich will wandern. Warum का आंसर ich will wandern कर देना। Was willst du im Sommer machen? Summers में क्या करोगे? मैं घूमूंगी। Ich will wandern. Then अगर आपका पैराग्राफ आता है wohin, wann, wie lange, mit wem, wo, was, इनके मतलब पता होने चाहिए। Wohin का मतलब कहाँ जा रहे हो, wann का मतलब कब जा रहे हो, wie lange how long, mit wem किसके साथ जा रहे हो, wo मतलब कहाँ रहोगे और was मतलब क्या करोगे। तो आपको ये पैराग्राफ ऐसे लिखोगे आप, तो इसको रट लो। बहुत सिंपल सेंटेंस स्ट्रक्चर है, वही करना है, राइट। आई होप आपको समझ में आया होगा। Thank you very much.